नमस्कार, आप Live Bihar देख रहे हैं। मैं हूं राजमोहन तिवारी। बिहार में महागठबंधन की सरकार बन गई है और मुख्यमंत्री Nitish कुमार के साथ उप मुख्यमंत्री tejashwiyadav कदम से कदम मिलाकर आगे बढ़ रहे हैं। बिहार में एक नई शुरुआत करने की बात कह रहे हैं। बिहार में विकास का एक नया युग देखने को मिलेगा, ऐसा tejashwiyadav का मानना है। समाजवादियों की एकजुटता करने की खूब प्रयास की जा रही है, लेकिन बीते दिनों मुख्यमंत्री Nitish कुमार ने tejashwiyadav को लेकर एक बात कह दिया, जिसमें यह साफ माना जा रहा है कि अब Nitish कुमार tejashwiyadav को बिहार की कमान सौंप सकते हैं। लेकिन Nitish कुमार के इस संकेत के बाद जेडीयू के ही कई नेता सवाल खड़ा कर रहे हैं। देखिए, जैसे ही Nitish कुमार ने वो बयान दिया, उसके बाद आरजेडी के वरिष्ठ नेता शिवानंद तिवारी के तरफ से भी इस पर प्रतिक्रिया आ गई और उन्होंने ये भी कहा कि चलिए अब tejashwiyadav को 2025 में कमान सौंप कर हम लोग आश्रम खोल लेते हैं। लेकिन जेडीयू के संसदीय बोर्ड के अध्यक्ष upendra kushwaha को यह बात पसंद नहीं आई और उन्होंने सीधे तौर पर शिवानंद तिवारी को कह दिया कि आप अपने लिए एक नया आश्रम ढूंढ लीजिए, Nitish कुमार को अभी बहुत आगे बढ़ना है। देखिए, जेडीयू के तरफ से जो प्रतिक्रिया आई, सबसे पहले upendra kushwaha की आई और कड़ी प्रतिक्रिया आई tejashwiyadav को 2025 में सीएम बनाने को लेकर। upendra kushwaha और Nitish कुमार की अगर यारी की बात करें तो बहुत पहले से समता पार्टी के साथ समय से ये दोनों हमेशा साथ रहे, लेकिन इन दोनों के बीच में समय समय पर खटपट भी देखने को मिली। जब जनता दल यूनाइटेड बनी तो upendra kushwaha एक बार फिर Nitish कुमार के साथ आए। 2005 का चुनाव जेडीयू के टिकट पर लड़ा, लेकिन कहा यह जाता है कि Nitish कुमार अंदर अंदर ऐसी चाल चले कि 2005 के विधानसभा चुनाव upendra kushwaha हार गए, जिसके बाद उन्होंने जेडीयू छोड़ दिया था। लेकिन 2010 में Nitish कुमार ने upendra kushwaha को एक बार फिर जेडीयू में शामिल कराया और राज्यसभा भी भेजा। लेकिन उसके बाद upendra kushwaha एक अपनी ताकत बनाने का प्रयास करने लगे, कोयरी समाज को एकजुट करने लगे और Nitish कुमार को यह नागवार गुजरा और उन्होंने एक बार फिर upendra kushwaha के खिलाफ मोर्चा खोल दिया, जिसके कारण 2013 में एक बार फिर upendra kushwaha Nitish कुमार का साथ छोड़ दिए और अपनी एक नई पार्टी रालोसपा बनाई।
एनडीए में गए, चुनाव भी जीता, लेकिन जब 2017 में नीतीश कुमार की दोबारा एनडीए में वापसी हुई तो 2018 में upendra kushwaha ने एनडीए का भी साथ छोड़ दिया। 2020 में अलग चुनाव लड़ा और कहा यह जाता है कि चिराग पासवान ने जितना डैमेज नीतीश कुमार को कई सीटों पर किया, उतना ही डैमेज upendra kushwaha ने भी 2020 के चुनाव में नीतीश कुमार पा-, की पार्टी को दिया। और कुशवाहा जो वोट था, जो नीतीश कुमार के कोर वोट बैंक का एक हिस्सा था, उसे बहुत बड़ी संख्या में अपनी तरफ खींच लिया। लेकिन ये जो समीकरण 2020 में देखने को मिला और जिस कारण जेडीयू को नुकसान हुआ, उसके बाद नीतीश कुमार ने upendra kushwaha को एक बार फिर से पार्टी में शामिल होने का न्योता दिया और कहा यह जाता है कि upendra kushwaha को इस बात का भी उन्होंने आश्वासन दिया कि अब वो राजनीति से दूर जाने की सोच रहे हैं और आगे जनता दल यूनाइटेड को अगर नेता की जरूरत होगी तो upendra kushwaha की कमी खलेगी, इसलिए वो वापस जेडीयू में आ जाए, अपनी पार्टी का विलय कर ले। और देखिए ऐसा ही हुआ, 2020 का चुनाव संपन्न हुआ और उसके बाद upendra kushwaha ने अपनी पार्टी का विलय कर लिया। जेडीयू के संसदीय बोर्ड के अध्यक्ष बनाए गए, एमएलसी भी उन्हें राज्यपाल के कोटे से बनाया गया। लेकिन upendra kushwaha को केवल यही नहीं चाहिए था, upendra kushwaha को इस बात का भी भरोसा था कि अब नीतीश कुमार के बाद पार्टी की कमान उनके हाथों में आएगी। जब upendra kushwaha की जेडीयू में वापसी हुई तो आरसीपी सिंह भी बेहद नाराज बताए जा रहे थे। उस दौरान आरसीपी सिंह और upendra kushwaha की एक मुलाकात भी नहीं हुई। यहां तक कि यह भी कहा जाता है कि एक मोरल तौर पर एक दूसरे को बधाई तो नेता दे ही देते हैं, चाहे कितने भी विरोधी हों, लेकिन ना upendra kushwaha ने कभी आरसीपी सिंह को शुभकामनाएं और बधाई दी, चाहे वो किसी भी पद पर पहुंच गए, और ना ही आरसीपी सिंह ने upendra kushwaha को। लेकिन देखिए आरसीपी सिंह अब जेडीयू से साइड हो चुके हैं, ललन सिंह और upendra kushwaha की जोड़ी जेडीयू में चल रही है। लेकिन अब upendra kushwaha कहां ये सोच रहे थे कि नीतीश के बाद नेता बनेंगे, लेकिन नीतीश कुमार ने Tejashwi को आगे कर दिया। ऐसे में जब शिवानंद तिवारी ने आश्रम खोलने की बात कही तो सबसे पहले प्रतिक्रिया तो upendra kushwaha के तरफ से ही आनी थी और आ भी गई कि अभी आश्रम की कोई सोच विचार नीतीश कुमार के लिए नहीं है, उनको बहुत आगे जाना है, यानी कि प्रधानमंत्री पद के दावेदार बताए जा रहे हैं, तो उस ओर उन्हें जाना है। Tejashwiyadav के लिए अभी वैकेंसी नहीं है, अभी उनको इंतजार करना होगा, क्योंकि upendra kushwaha शायद ये भी सोच रहे हैं कि अब जब नीतीश कुमार दूसरे तरफ ऊंचे पद की ओर बढ़ेंगे तो जेडीयू में सीट खाली होगी तो शायद कमान संभालने का मौका मिलेगा। लेकिन क्या नीतीश कुमार upendra kushwaha को जेडीयू की कमान देंगे? क्या नीतीश कुमार upendra kushwaha को सीएम के तौर पर प्रोजेक्ट करेंगे? और क्या महागठबंधन के कोई भी दल upendra kushwaha को मानेंगे? सवाल यही है और हर कोई इसका जवाब जानता है कि यह होने वाला नहीं है। और इसीलिए अब शिवानंद तिवारी के बयान को लेकर upendra kushwaha ने कहीं ना कहीं गठबंधन में दरार पैदा करने की एक कोशिश जरूर की है। सीएम nitishkumar और tejashwiyadav की जुगलबंदी अभी बिहार में है और दोनों एक दूसरे के साथ नजर आते हैं और एक दूसरे का सहयोग करते भी दिखाई देते हैं। ऐसे में दोनों के बीच में अभी दरार की कोई खबर केवल इस बयान के आधार पर तो नहीं कही जा सकती है, लेकिन जरूर upendra kushwaha का जो सपना था शायद उसमें दरार जरूर पड़ी है। और कुशवाहा वोटर को जो nitishkumar अपने साथ लाने की कोशिश कर रहे थे और उसी लिए प्रदेश अध्यक्ष के तौर पर उमेश कुशवाहा का नाम भी आगे किया गया, कई कई कुशवाहा नेताओं को आगे करने की कोशिश की गई, upendra kushwaha को भी लेकर आए, लेकिन upendra kushwaha केवल एक कुशवाहा नेता के तौर पर जेडीयू में नहीं आए थे। उनका सपना कहीं ना कहीं जेडीयू का नेता बनना था, nitishkumar की जगह लेना था, सीएम उम्मीदवार बनना था। और देखिए 2022 में पिछले महीने जब महागठबंधन की सरकार बनी और मंत्रिमंडल का विस्तार की जब बात सामने आई तो upendra kushwaha को भी मंत्री बनाने की चर्चा खूब हुई, लेकिन वो मंत्री भी नहीं बन पाए। बाद में कुछ कर नहीं सकते थे तो उन्होंने ये जरूर कहा कि उन्हें किसी पद की लालच है नहीं है, और लोभ नहीं है, कोई स्वार्थ नहीं है, वो बस पार्टी को आगे बढ़ाना चाहते हैं। लेकिन हर कोई जानता है कि राजनीति में स्वार्थ ही सब कुछ है और जो अब के नेता हैं वो स्वार्थ के बिना कोई कदम आगे नहीं बढ़ाते, चाहे कोई भी नेता हो। Tejashwi यादव डिप्यूटी सीएम बन गए हैं और वो इसीलिए बने हैं क्योंकि वो जानते हैं कि आगे nitishkumar जब गद्दी छोड़ेंगे तो वो उस गद्दी पर बैठने के लिए सबसे बड़े प्रबल दावेदार बनेंगे। लेकिन उनके प्रबल दावेदार बनने से upendra kushwaha के सपने को जरूर धक्का लगा है। अब देखना है कि जेडीयू और आरजेडी के बीच में जो हल्की सी खींचतान अभी उभरी हुई है, क्या नेताओं के बयानबाजी से और आगे इसमें दरारें पैदा होती हैं या nitishkumar इसे यहीं पर रोक देते हैं। अब बने रहिए Live Bihar के साथ, तमाम अपडेट हम आप तक पहुंचा रहे हैं। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।
Live Bihar YouTube पर सब्सक्राइब और Facebook पर लाइक जरूर करें।